नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं SHERBAAJ series की एक मज़ेदार comics SHERBAAJ और TANTRIK BALOOCHI PART 2। अब मैं तेरा वध करूंगा शैतान। ओह, यह आदमी तो बहुत चालाक एवं फुर्तीला है, मैं इस पर काबू नहीं पा सकता। भागकर डंगरनाथ को सूचित करने में ही मेरी भलाई है। और फिर भैरवनाथ मंदिर की तरफ दौड़ पड़ा। इसे हाथ से नहीं निकलने देना चाहिए। बड़ी तेजी से दौड़ता हुआ भैरवनाथ मंदिर के अंदर जा घुसा। SHERBAAJ के पहुंचने से पहले वह द्वार बंद कर चुका था, अतः SHERBAAJ को रुक जाना पड़ा। मंदिर के अंदर पहुंचने का यही द्वार है, पर पहले मुझे उस बंधक व्यक्ति को मुक्त कराना चाहिए। फिर SHERBAAJ वापस लौट पड़ा। उधर तहखाने के द्वार पर खड़े पहरा दे रहे डंगरनाथ को भैरवनाथ ने सारा वृत्तांत कह सुनाया। बड़ी मुश्किल से मैं अपनी जान बचाकर भागने में सफल हुआ हूँ। सारी बात सुन डंगरनाथ भैरवनाथ पर क्रोधित हो बरस पड़ा। मूर्ख, सूर्योदय होने से पूर्व नरबलि न हुई तो सब सत्यानाश हो जाएगा। मैं विवश था डंगरनाथ। भैरवनाथ का उत्तर सुन डंगरनाथ त्रिशूल उठाकर भैरवनाथ के साथ चल पड़ा। आज एक नहीं दो नरों की बलि होगी। चलो मैं देखता हूँ कौन है वह दुष्ट। उधर SHERBAAJ बंधे हुए आदमी के बंधन खोलना ही चाहता था कि खतरे का आभास पाप पलट पड़ा। ओह, तो यह शैतान फिर लौट आया, अपने साथ एक और शैतान को लाया है। यही है वह दुष्ट। नरधाम, तेरी मौत तुझे यहाँ खींच लाई है। यह ज्यादा खतरनाक लगता है। अगले ही पल, आह! तभी भैरवनाथ को हाथ में फरसा लिए अपनी तरफ झपटते देख SHERBAAJ ने किसी नट की तरह कलाबाजी खाई और अगले ही पल फिर इससे पहले कि डंगरनाथ संभल पाता, SHERBAAJ की फौलादी बाह डंगरनाथ की गर्दन से लिपट चुकी थी। तभी SHERBAAJ ने भैरवनाथ को जमीन पर गिरे फरसे की ओर लपकते देखा। अगले ही पल, अपने साथी से कहे, गलत हरकत ना करे वरना तेरी गले की हड्डी टूट जाएगी। अपने गले पर SHERBAAJ की बाह का कसाव बढ़ता महसूस कर डंगरनाथ भयभीत हो उठा। रुक जाओ भैरवनाथ। भैरवनाथ डंगरनाथ की चीख सुनकर रुककर पलट पड़ा। अगर तुम अपने साथी की जिंदगी चाहते हो तो चुपचाप इस आदमी के बंधन खोल दो। खबरदार, कोई चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना। हाँ हाँ, जो यह कहता है करो। भैरवनाथ ने बंधक व्यक्ति को मुक्त कर दिया। तब SHERBAAJ ने उस आदमी की मदद से भैरवनाथ और डंगरनाथ को कसकर रस्सी से जकड़ दिया। अब जब तक पुलिस नहीं आती तुम दोनों यहीं खड़े रहो। फिर SHERBAAJ उस आदमी की तरफ मुड़ा। तुम कौन हो भाई? इन शैतानों के चंगुल में कैसे फंस गए? मैं राम लखन हूँ बाबूजी। मैं रोज सुबह तांत्रिक बाबा को दूध देने आता हूँ। आज सुबह जब मैं आया। राम लखन SHERBAAJ को आप बीती बताने लगा। उसके साथ घटी घटना चलचित्र के समान उसकी आंखों के सामने उभर रही थी। मैं मंदिर में दाखिल हो रहा था कि तभी मेरे सिर पर चोट हुई। फिर मुझे कस कर बांध दिया गया। तभी दूसरा साधु भी वहां आ पहुंचा और नरबलि का प्रबंध होती देख प्रसन्न हो उठा।
शाबाश भैरवनाथ, अब जाकर नरबलि की तैयारी करो। ध्यान रहे, गुरुदेव एक कन्या के साथ मृत्यु सिद्धि की साधना में लीन हो चुके हैं। उनकी साधना में कोई बाधा न पहुँचे। आप चिंता न करें डंगरनाथ। अचानक SHERBAAJ ने राम लखन को बीच ही में रोक दिया। राम लखन, तुम फौरन पुलिस को यहाँ लेकर आओ। तब तक मैं उस लड़की को इन हत्यारों के चंगुल से निकालने की कोशिश करता हूँ। अच्छा बाबूजी। राम लखन के जाने के बाद एक कन्या और बालूची के साथ SHERBAAJ ने समय गंवाना उचित नहीं समझा और मंदिर की तरफ दौड़ पड़ा। न जाने दुष्ट बालूची ने उस कन्या की क्या दुर्दशा की होगी। मंदिर का द्वार खुला था, अतः SHERBAAJ को अंदर जाने में कोई कठिनाई नहीं हुई। अभी करवाता हूँ बालूची तेरी मृत्यु सिद्धि साधना। फिर एक द्वार के सामने पहुंच SHERBAAJ रुक गया। सामने दीवार पर एक कुल्हाड़ा लटका हुआ था। शायद यही तहखाने का द्वार है। बालूची यही तहखाने में साधना कर रहा होगा। इधर जैसे ही SHERBAAJ ने मंदिर में कदम रखा, उधर अपनी साधना में लीन बालूची का ध्यान एकाएक ही भंग हो गया। कौन है यह दुष्ट जो मेरे माया जाल को तोड़ मेरी साधना में विघ्न डालने चला आया? बालूची अपने दिव्य शक्ति से विघ्न डालने वाले का पता लगाने की कोशिश कर रहा था। यह क्या, वह दुष्ट मुझे नजर क्यों नहीं आ रहा है? डंगरनाथ और भैरवनाथ कहाँ हैं? बालूची जब दिव्य शक्ति द्वारा भी डंगरनाथ से बात न कर सका तो अचंभित हो उसे अपनी साधना अधूरी छोड़नी पड़ी। डंगरनाथ और भैरव भी मेरे माया जाल से घेरे से बाहर जा चुके हैं। जरूर कोई गड़बड़ है, मुझे स्वयं जाकर पता लगाना चाहिए। उधर तहखाने का द्वार खुलते ही SHERBAAJ कपाट की आड़ में हो गया। SHERBAAJ की मौजूदगी से बेखबर बालूची दरवाजे से निकल आगे बढ़ गया। इस शैतान से बाद में निपटूंगा, पहले लड़की को यहाँ से निकालूं। तहखाने में पहुंचते ही SHERBAAJ चौंक उठा। यह तो शायद मर चुकी है। फिर निकट पहुंचकर SHERBAAJ ने गौर से लड़की का निरीक्षण किया। यह तो जिंदा है, लेकिन नब्ज बहुत धीमी चल रही है। मुझे इसे तुरंत खुली हवा में ले चलना चाहिए। फिर जैसे ही SHERBAAJ चलने को हुआ, उसकी नज़र शिव मूर्ति पर जा पड़ी। यही है वह तीन आंख वाली मूर्ति। अच्छा मौका है तीसरी आंख में जड़े हीरे को निकालने का। SHERBAAJ मूर्ति के समीप पहुंच गया। अरे, यहाँ तो कोई हीरा नहीं है। कहीं बालूची हीरा अपने साथ तो नहीं ले गया? अब SHERBAAJ ने वहां रुकना उचित नहीं समझा और मंदिर के मुख्य द्वार की तरफ बढ़ने लगा। इससे पहले कि बालूची लौटे, मुझे सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाना चाहिए। उधर मंदिर के बाहर निकल जब बालूची ने डंगरनाथ और भैरवनाथ को कहीं न पाया तो वह चिंतित हो उठा। वह दोनों कहाँ गए? मुझे एक बार फिर दिव्य शक्ति का प्रयोग कर पता लगाने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर बालूची दिव्य शक्ति द्वारा डंगरनाथ और भैरवनाथ से संबंध स्थापित करने लगा। डंगरनाथ, भैरवनाथ, कहाँ हो तुम दोनों? तुरंत जवाब दो। यह तो महाराज की आवाज़ है। महाराज, हम वधशाला में बंधे पड़े हैं, हमें जल्द मुक्त कराइए, पुलिस यहाँ पहुँचने वाली है। डंगरनाथ की आवाज़ बालूची को अपने कानों में सुनाई दी। अगले ही पल वह वधशाला की ओर दौड़ पड़ा। तो यह बात है, परंतु डंगरनाथ और भैरवनाथ की यह दुर्दशा किसने की? वधशाला में पहुंच बालूची ने अपने चेलों को मंत्र शक्ति द्वारा तुरंत बंधन मुक्त कर दिया।
तुम लोगों की यह दुर्दशा किसने की और नरबलि का क्या हुआ? डंगरनाथ ने बालूची को सारा किस्सा कह सुनाया। वह धूर्त हमें यहाँ बंधा छोड़ मंदिर की तरफ ही गया है। मंदिर की तरफ? बालूची का माथा ठनका। फिर बालूची अपने शिष्यों के साथ वधशाला से निकल मंदिर की ओर वापस दौड़ पड़ा। मैं उस धूर्त को ऐसी मौत मारूंगा कि उसकी रूह सात जन्म तक प्रेत योनि में भटकती रहेगी। फिर बालूची ने जैसे ही तहखाने में कदम रखा, बुरी तरह चौंक उठा। यह क्या, कन्या भी गायब है? जरूर वह धूर्त ही कन्या को उठा ले गया होगा। बालूची चिंतित हो उठा। यह काम किसी साधारण आदमी का नहीं हो सकता। मुझे महाकाल दर्पण में देखकर पता लगाना चाहिए। हे महाकाल के दर्पण, बता कन्या कहाँ है? कौन दुष्ट उसे उठा ले गया? परंतु महाकाल दर्पण में बालूची को आग की लपटों के सिवा कुछ दिखाई नहीं दिया। बालूची चौंक उठा। यह क्या, हमें कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा? जरूर वह व्यक्ति जो कन्या को उठा ले गया है अद्भुत शक्तियों का स्वामी है, लेकिन अग्नि बाबा के सिवा ऐसी शक्ति किसके पास हो सकती है? हमें ब्रह्म राक्षस की सहायता लेनी चाहिए। उधर SHERBAAJ लड़की को होश में लाने की कोशिश कर रहा था, किंतु उसे सफलता नहीं मिली। बालूची को जब यह लड़की नहीं मिलेगी तो वह जरूर पता लगाने की कोशिश करेगा। हो सकता है वह यहाँ पहुंचे। इस अंगूठी के जरिए बालूची से मैं अपनी रक्षा कर सकता हूँ, परंतु इस लड़की को मुझे अग्नि बाबा से ही कोई रास्ता पूछना चाहिए। SHERBAAJ ने अग्नि बाबा को याद किया। अग्नि बाबा, मुझे इस लड़की के बचाव का कोई रास्ता बताइए। बच्चा, फिक्र मत करो। अगर तुम किसी धातु के टुकड़े को सात बार मेरी दी हुई अंगूठी से छुआकर इस कन्या के शरीर के किसी भी अंग से बांध दो तो न केवल यह कन्या थोड़ी देर में होश में आ जाएगी, अपितु बालूची की किसी भी तांत्रिक शक्ति का इस पर कोई प्रभाव नहीं होगा। फिर SHERBAAJ ने लड़की की कान की बाली खोल अग्नि बाबा के आदेश का पालन किया। अब बालूची इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और फिर तुरंत ही लड़की होश में आ गई। उधर बालूची ने जैसे ही ब्रह्म राक्षस को याद किया, वह बालूची के सामने प्रकट हो गया। क्या आज्ञा है महाराज? किसी दुष्ट ने हमारी साधना में विघ्न डाला है। वह मृत्यु सिद्धि के लिए लाई गई कन्या को भी उठा ले गया है। तुम उसका पता लगाकर उसे तुरंत खत्म कर दो और कन्या को वापस ले आओ। जो आज्ञा महाराज। वह धूर्त अब बच नहीं सकता। हा हा हा। आकाश में विचरण करते हुए ब्रह्म राक्षस को जल्द ही SHERBAAJ लड़की के साथ खड़ा नजर आ गया। यही है वह दुष्ट जिसने महाराज की साधना में विघ्न डालने की गुस्ताखी की है। अभी मजा चखाता हूँ इसे। दूसरे ही पल ब्रह्म राक्षस जंगल में चरते एक भैंसे के शरीर में प्रवेश कर गया। ब्रह्म राक्षस के अंदर समाते ही भैंसे में आश्चर्यजनक परिवर्तन आ गया। उधर लड़की SHERBAAJ को देख भयभीत हो उठी। तो तुम कौन हो? मैं यहाँ कैसे आई? कहाँ हूँ मैं? इससे पहले कि SHERBAAJ लड़की के प्रश्नों का उत्तर देता, भयानक आवाज सुन चौंक कर आवाज वाली दिशा में पलट गया।
लगता है यह भैंसा पागल हो गया है। तभी SHERBAAJ को खतरे का आभास हुआ। वह तुरंत सतर्क हो गया। यह भैंसा इसी तरफ आ रहा है, शायद हमला कर बैठे। SHERBAAJ का अनुमान सही निकला। SHERBAAJ ने गजब की फुर्ती दिखाते हुए अपना बचाव किया। फिर जैसे ही दोबारा आक्रमण करने के लिए भैंसा पलटा, SHERBAAJ ने उससे टक्कर लेने का इरादा कर लिया और लेकिन अभी SHERBAAJ भैंसे के सींग मजबूती से पकड़ ही पाया था कि तभी SHERBAAJ को अपने अंदर समाती असीम शक्ति का आभास हुआ और दूसरे ही पल, अरे यह आवाज़ तो किसी इंसान की जान पड़ती है। आ आह! वृक्ष की ओट में खड़ी लड़की आश्चर्य से यह दृश्य देख रही थी। कितना शक्तिशाली है यह व्यक्ति, इसने इस पागल भैंसे को कितनी आसानी से अपने काबू में कर लिया है। SHERBAAJ भैंसे की सच्चाई को भांप चुका था। तो तू बालूची का चमचा है। SHERBAAJ का शक्तिशाली घूंसा जैसे ही भैंसे के सिर से टकराया, भैंसे का सिर तरबूज की तरह खिल गया। ब्रह्म राक्षस ने भागने में ही अपनी भलाई समझी। असीम शक्ति का स्वामी है यह मानव। लड़की इस दृश्य को देख चकित रह गई। यह कैसा चमत्कार, भैंसे के रूप में राक्षस? ऐसी बातें काल्पनिक कथाओं में ही पड़ी थी। तुम नहीं समझोगी यह चमत्कार। पहले यह बताओ, अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? ठीक हूँ, पर आप? SHERBAAJ ने लड़की को अपना परिचय दिया। बड़ा नाम सुना था आपका अंकल, आज आंखों से भी आपकी बहादुरी का कारनामा देख लिया। पर तुम इन शैतानों के चंगुल में कैसे फंसी? लड़की ने याद करने की कोशिश की। मैं स्कूल जाने के लिए तैयार ही हुई थी, फिर आगे कुछ भी तो याद नहीं आ रहा है अंकल। खैर कोई बात नहीं, मैं खुद ही मालूम कर लूँगा। फिलहाल तुम सुरक्षित हो, जब तक मैं लौट कर नहीं आता तुम यहीं विश्राम करो। मुझे समय न गवाकर पहले बालूची की खबर लेनी चाहिए। उधर ब्रह्म राक्षस मायूस सी हालत में बालूची के सामने प्रकट हुआ। तुम्हारे चेहरे पर यह उदासी क्यों ब्रह्म राक्षस? कन्या को कहाँ छोड़ाए? मैं शर्मिंदा हूँ महाराज, मैं उस दुष्ट मानव का बाल भी बांका न कर सका। उल्टे मुझे ही जान बचाकर भागने के लिए विवश होना पड़ा। हमें यही डर था, उस धूर्त व्यक्ति की वजह से हमारी सारी मेहनत पर पानी फिर गया। अब तुम जा सकते हो ब्रह्म राक्षस। मैं वादा करता हूँ महाराज, बहुत जल्द उस दुष्ट की असलियत का पता लगा आपको सूचित करूंगा। ब्रह्म राक्षस के अदृश्य होने के बाद, लेकिन अब क्या होगा महाराज? वह इधर ही आता होगा। बालूची ने खतरे को समझते हुए तुरंत ही वह डेरा छोड़ देने का निश्चय किया। हमें यह डेरा तुरंत ही छोड़ना होगा। चलने की तैयारी करो डंगरनाथ। जो आज्ञा महाराज। फिर बालूची के आदेशानुसार डंगरनाथ व भैरवनाथ ने अपने हाथ बालूची के हाथ में थमे कपाल पर रख दिए और फिर बालूची अपनी सिद्ध शक्ति द्वारा दोनों शिष्यों सहित हवा में ऊपर की ओर उड़ने लगा। तभी एक जोरदार धमाके के साथ मंदिर की छत के परखच्चे उड़ गए और मंदिर की ओर बढ़ता हुआ SHERBAAJ उछलकर दूर जा गिरा और बालूची व उसके शिष्य बहुत तीव्र गति से आकाश की ओर प्रवास करने लगे और कुछ क्षण बाद वे बादलों में विलीन हो गए।
आखिर चूक हो ही गई, यह शैतान तो भाग निकले। SHERBAAJ वापस उस दिशा में लौट पड़ा जहां वह लड़की को छोड़ आया था। क्या TANTRIK BALOOCHI मृत्यु सिद्धि प्राप्त कर सका? क्या SHERBAAJ अग्नि बाबा को दिया वचन निभा सका? आखिर TANTRIK BALOOCHI कहाँ गया? यह सब जानने के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।